वहीं शिवपुरी जिले में कोतवाली पुलिस ने नशे के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के तहत दो अलग स्थानों से स्मैक और गांजा सहित दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिसमें एक आरोपी के कब्जे से अठारह ग्राम स्मैक जब्त की गई है, जिसकी कीमत करीब एक लाख अस्सी हजार बताई जा रही है। तो वहीं दूसरे के कब्जे से एक टेम्पू सहित पांच किलो तीन सौ ग्राम गांजा जब्त किया गया है। साथ ही गिरफ्तार आरोपियों से और भी पूछताछ की जा रही है। इसी कड़ी में पुलिस का कहना है कि पुलिस अधीक्षक द्वारा नशे के खिलाफ मुहिम चलाने के निर्देश दिए गए हैं और उन्हीं के निर्देशानुसार विभिन्न थाना क्षेत्रों में चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। शिवपुरी से कमर अहमद की रिपोर्ट।
कोतवाली पुलिस को मुखबिर से दो अलग अलग जगहें सूचना प्राप्त हुई थी। एक में रातौर जो रेलवे अंडरब्रिज है वहाँ से एक आरोपी से एक ऑटो सहित पाँच किलो तीन सौ ग्राम गांजा एवं एक अन्य जगह जो अपना बड़ौदी तिराहा है होटल ग्रीन व्यू के पास, वहाँ से एक आरोपी से अठारह ग्राम स्मैक कीमती लगभग एक लाख अस्सी हज़ार। ये दोनों कार्रवाई पुलिस ने एन डी पी एस act की धारा आठ बटे बीस एवं आठ बटे इक्कीस के अंतर्गत की है और पुलिस लगातार अपने मुखबिरों को एक्टिव कर ये कार्रवाई कर रही है। जैसा कि हमारे श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय की मंशा है कि शिवपुरी शहर में जो नशे का ज़्यादा प्रकोप है उसको नशा मुक्त करना है। इस तारतम्य में लगातार पुलिस कार्रवाई कर रही है।